जब तक spirituality नहीं होती है, उसमें complete health आती नहीं है अभी हभी हमें बहुत अच्छा मागदर्शन मिला स्वामी जी से उन्होंने ऐसे चीज बताई जो हम सब डॉक्टर लोगों के लिए बहुत जरुरी होती है उन्होंने जिनचर्य के बारे में बताया, आहार के बारे में बताया उन्होंने दुसरों का सेवा करने के बारे में बताया उन्होंने ये भी बताया कि habits के बारे में, उन्होंने आहमें ये भी बताया addictions के बारे में और जबी भी हम प्रमक स्वामी महराज और मान स्वामी महराज और saints B.A.P.s के saints के हम सुनते हैं, उनके blessings लेते हैं हमें इनका reminder always मिलता है कि life में कैसे रहना है health क्या होता है हम लोग, डॉक्टर लोग सोचते हैं कि physical health है, mental health है social health है spiritual health है बहुत important चीज होता है जो आज के दिन में बहुत important चीज है और हमें इस संसान से और हमारे संत और महान गुरुजी से हमारे मिलती है पर जारे यहां आवया पर छिए नो अनूभो थो साक्षात कार थो तर मारे लागें तो आतो मारी कल्पना नी बहार रतू स्री प्रमुक्स्वामी न सेवा मा कारणे हूं एमना संपर्क मा आवतो जारे में जोईक हूं कि जीवन विजाने मतेज जीव्यय अच्छाण ख्षाण हैं में यह बीजाने माटेज खर्ची शे साय मैं जोईक हूंड एमना यहाँ म्यूजीम मां कि एक एक म समत तो thì अन्य एकेक पड़ एमने पोता ना सिवाय एमना संसार ना छेने पोता ना कुटमी जनो गणता एमने माटे जगालवा माटे एकाड़ता क्यारे कोई ने ना न करवी तो जुआ सिधी वात टेरोरिस्ट जारे अक्षर दाम पर एटाक करयो ते वक्ते अर्धी रातना प्रार्थना पड़ करी और टेरोरिस्ट प्रत्ते कोई पन जातनो तिरसकार क्रोध कोई पने भी दुख नी बावना बतावी ने भी खराब बावना बतावी नो थी उल्टा नी प्रार्थना करी या थी के बद्दाने संवती आपे Einstein नी वात निकली Dr. Swami क्यों कै पे Einstein नी थेरी E is equal to mc square Einstein नी जे मात्मा गादी माटे रख्यू शे ए प्रमुक स्वामी माटे पुन शे generation to come will scarce believe that such a man ever in blood and flesh walked on this earth बुजराती मा रुपांतर करूतो आवती अनेक पेडियो मानसे पड़ नहीं के आवी जीवंत व्यक्ती आद धर्ती पर विहार करी रहीती आवस्तु अक्षरशह प्रमुक स्वामी माटे लागू पड़े चे अनुकंपा प्रेम शेशनुता ज्याग अने जीवन शेली माथी आपने सीखवाने जरूर छे ये स्वामीन राये चेम चो अवर्यबड़ी नहीं जीवन जीवन शेली माथी दुबाई आपन। जीवन शेली माथी ऑ क्या प्रेशा ह। वश्क जीवन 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 साथ्या प्रेम जीवन चीवटा And from that day, we came very close together. And when I'm coming to India, where is he? I go to meet him. And I visit most, maybe 70-80 percent from all temples in India and in UK also. So today, I am very close to these people. For this, I came to India and to Amdabth especially. अगणिसो ने इठ्धियो तेर मा उँँ जारे SSC मा मारो बॉड मा नंबर आयो स्वामी जी आशिर्वाद आपया दा मारा फाधर ने जे अमना फीजीशन आता डॉक्टर मधुसन बुटे ते वखते वहुँ आशिर्वाद लेवा स्वामी जी ने मलवा गयो ते आरनो मारो परीचय ओगणिसो ने इठ्धियो ते छेक सुधी एपरीचय गयो और पहली वखते गयो ते आरे ये जे स्वभाव मा जे निखालसता ने सरलता आती ये मने जोवा मली और मने उलागियो के जाने कोई हाटला मोटा संचे अपन कोई कनेक्शन नो कोई प्रोब्लेम नदी और देर इस नो बेरियर कसु बेरियर ना लागियो ये वखते मने याद छे क्या बड़ा फाधर अमने तपासे आमे आशिर्वाद लिदा और पछी ये वखते अमने चंतों ने कहुँ के जो जो हो ते जसने मधुबेन जमाडी ना मोकल जो और आज शिरस्तों छेख सुधी चालू रहो ते छेली वखते स्वामी ने जार तपास्वा हुँ और मारो कलीक डॉक्टर संजय सारंगपूर गया ता ते वखते पन स्वामी नी सारी रिखालत इतली सारी नती अने बहुँ जो भीकता बोली शकेवी परिश्ती ती नती ते छता पने अमने कहुँ के अमेलों अमने तपास्या है अमनी साथे बदी चर्चा करी कहुँ के अमने जमाडी ना मोकल जो आ यूमिलिटी विनम रता पन जैने केवायने केनी टोच उपर अने कंसिस्टंटली एनु एज पु अन्रा और तन अ सतत में आ पातरीस वरस्त नो जे संपर्ग मारो रवयमा में जोयू अन्य बिजू जे मने बहुज टच करी गई थी यहमना स्वभावनी खाशियत के सिंप्लीसिटी एंड इफेक्टिवनेस इन सिंप्लीसिटी यह के वी रिते तो पांच वरसना बालक साथे स्वामी कॉम्यूनिकेट करे तो भी एटलू सहत्ता थी सामेवारू बालक पन एटलू सहत्ता थी वाद करी शके स्कुलनों विद्ध्यार्थी साथे वाद करे तो पढ़े रिते करे कॉलेज मां विद्ध्यार्थी साथे वाद करे तो पढ़े रिते वाद करे कोई डॉक्टर साथे वाद करे कोई एंजिनियर साथे वाद करे कोई गामडा ना खेडूत साथे को अब्जव करतो तो तो त प्राइम मिनिस्टर ओनरेबल प्राइम मिनिस्टर के ओनरेबल प्रेसिडेंट्स आथे पर कनेक्ट था इतली सारी हिते के बिजादेशना प्रीमियर साथे के से इस् होलीने इज स्पुपफ साथे औने डरेक्श वियक्ति ओपर यह मने मानसप़ पर एंवनी डीप इमप्रिंट मुकीणने जाये तो ओक इसक被 तो चनने कया मांग के बुद्ध व्यक्तित्व क्या है अने जगत मां आऊ व्यक्तित्व क्या जोवा क्या रे मड़ें आऊ मने लागे शे अनने आ वस्तु मने उस भर्षी गई थी क्या कई रिते स्वामी आ वस्तु मैनेज करे शे कांके हमने इंग्लीश नू पन बेरियर रतू थे छता एक गुज प्रभावित रहता था यू मने चोकस पने लागे शे तो प्रमुग स्वामीनू कॉंट्रिब्यूशन बीए पीए संस्था ने एक ग्लोबल फिनोमिननमा कन्वर्ट करवानुशे यह मने एक विश्वस्तरिये अगटित क्या अभुद्पूर्व गटना एक बीए पीएस छ यह आखु प्रस्थाबित कर्यू और यह आजे जोई शकाई छे के आ नगर मां एंसी अजार स्वयम सेवकों छे एमां विद्यार्थियों छे कोई गामडाना नाना स्वाम्ट स्मॉल टाइम स्वापकीपर्स छे के पची कोई बिजनेस्मेन पन छे के कोई इंडस्ट्रिया स्वाम बद्दा एकच प्लेटफोर्म पर एक लेवल पर काम करी रहा छे अनि एक कामनू संकलन इतलू बदू जबर जस्ट छे के कोई पण बारनी व्यक्ति जे आज संस्था ने ओछू जानती होए के ना जानती होए अनि एक वक्ते आ अंदर प्रवेशे कोई ने एक टका क्या हीच ना आवे अना उं अब्जर एक पन करता हो थो कि कोई जग्या एक नानममनानों काचरानों टुकड़ों के कछ्छू है के बॉटल के प्लास्टिक नी बॉटल कस्ट एक जग्या है क्या ही पडि ओनी आग क्या थी बदू जतू रह छे काही लित आहुँ रहünden है degrees तोफ इतले आ अखी ये पेस संस्था एक ग्लोबल फिनोमिनम में कनवर्ड करवानू काम स्वामी जी करिए अन्य आ बदू जयरे जो ही है त्यारे एक व्यक्तित्व नो पूतानों कितलो प्रभाव कितला बदा लोको उपर होये छे अन्य कितलो उंडो प्रभाव होये छे नो अपने ये अंदाजपन आई सके अवर्ण निये छे अकल्प निये छे वह मने लागे छे शी प्रमुक्ष स्वामी जी महराज ने इस पूरे विश्व के अंदर जो कर दिखाया है वो सभी के लिए प्रेरणा रूप है बचपन से लेकर अपनी वृद्धावस्ता तक जो उन्होंने अपने जीवन की प्रत्येक्षण समर्पीत की है और इसलिए उनके लिए कहने का मन होता है औरों के लिए जो जीता है औरों के लिए जो रोता है उसका प्रत्येक कर्म गीता और हर आंसु रामायन है जैसे चंदन की लकड़ी अपने आपको घिस कर अपना समुचित पना सुगंदित होकर विता देती है उसी भाती प्रमुक स्वामी जी माराज ने अपने देह को चंदन की लकड़ी के समान घिस कर प्रेम भक्ती की स्वास को पुरे विश्व के अंदर फैलाया है यह पुरे प्रमुक स्वामी जी जन्वशताब्दी महुतसों में आकर जो पवित्रता का हमें अनुभव होता है डॉक्टर साहिब ने जैसे फरमाया कि यहां जब आप ये नगर के दर्शन करो तब कोई कचरा आपको नहीं मिलेगा सब जगे दिव्यता का पवित्रता का वातावरण है यह आप सब को पावन कर रहा है भगवान ने भी गीता में कहा यग्णो दानम तपश्चैव पावनानी मनीशिणाम यग्य दान और तब ये मनुष्य को पावन करता है पवित्र करता है ये प्रमुक स्वामी जी नगर के अंदर यग्न है वैदिक यग्न भी यहां हो रहे है सेवा के यग्न भी हो रहे है अरे लाखो लोग भोजन कर रहे हैं और उनकी जठरागनी को भी यहां स्वाहा हो रहा है ये इतना बड़ा सेवा यग्य ये प्रमुक स्वामी जी नगर में हो रहा है यहां हजारों की तादाद में वोलेंटियर्स कोई भी नाम की अपेक्षा बिना गुरु भक्ती की चरम सिमा के उपर पहुँच कर अपने आपको जो समर्पन भाव से यहां सेवा प्रदान कर रहे हैं धन भागी है ऐसे स्वयम सेवक उनको में रदे पुर्वक सादुवाद प्रदान करता हूं और इसका श्रेय वो केवल मात्र श्री योगी जी महराज श्री प्रमुक स्वामी महराज और वर्तमान श्री महन स्वामी महराज जी को जाता है कि इनों ने जिस प्रकार से स्वयम सेवक और संतों को तयार किया है और मैं ये जराबी अतिश्य योक्ति नहीं कर रहा पूरे विश्व के जितने भी दार्मिक संगटन है उनके लिए अनुशाशन के तौर पर संगटन के तौर पर सुव्यवस्थापन के तौर पर अगर कोई रोल मॉडल और्गिनाइजेशन हो तो वो B.A.P.S है जैसे कुमभार गड़े को बनाता है पहले मिट्टी को वो मुलायम करता है पानी से बराबर वो मुलायम हो जाए फिर वो मिट्टी का घट बनता है और फिर वो मिट्टी के घट को चाक के उपर चड़ाया जाता है फिर उसको गोल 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 गुमाया जाता है और फिर जाकर सूर्य के वो तपन से उसको तपाया जाता है और आखिर में जब मटका तयार हो जाता है तब उसको खट-खट करके उसका परिक्षन किया जाता है कि ये मटका परिपक्व हुआ के नहीं ये सब के घर में प्याव बनेगा लेकिन इसके अंदर परिपक्वता है के नहीं तो जैसे कुम्भार एक घड़े को बनाता है उसी भाती प्रमुक स्वामी महाराज ने हजारो संत रूपी घड़े बनाए जो आज घर घर में सत्संग का प्यावू बन गए है और सनात निंदु वैदिक धर्म के अंदर सभी आचारे संत गुरू इसका गर्व लेते हैं द्रश्य यहां से देखकर सही में मैं अभिबूत हो गया हूँ प्रमुक स्वामी जी महाराज का हम लोग सब सताब्दी महोसव का उस्व मना रहे है एक क्षण के लिए विचार भी मन में आता है कि पांच-छे साल और रुख जाते ब्रमलीन होने के पहले तो आज का एक उत्षव अलग ही होता स्वामी महाराज जी से जो भी मिला है एक बार भी मिला है अब विबूत हो गया हमारी भारत की महान संस्कृति का वेद मन्त वसुदेव कुटम कम हम तो भाषन ही देके रहे गए परंतु प्रमुक स्वामी जी महाराज के नेत्रुत में पूरे विश्व में जितने भी मंदिर बने हैं संस्ताइं बनी हैं जितने भी ब्रांचेज बनी है यह सही माने में वसुदव कुटम कम जो हमारा वेद मंत्र है भारत के हमारे संस्कृत का प्रतीक है विश्व में फेलाने का सही माने में अधी काम किया है प्रमुक स्वामेजी महराज ने किया यह हमको मानना पड़े इतने मंदीर अमेरिका में, कनाड़ा में, सारे विशो में फैला दिया जाल एक साधरान मानाव का काम नहीं हो सकता है बहुत बड़ी देविक सकती उसके पीछे है यह हमको निश्चित मान के चल रहे हैं बहुत बड़ी देविश्कती है कोई साधरान संत नहीं थे साधरान संत यह करी नहीं सकते है बहुतों को अलग-अलग अनुभव आया होंगे मुझे भी अनुभव है यह पवित्र भूमी है बाहर का वातावरन यहां के वातावरन में जमीन आस्मान का फरक है परिशर के बाहर तो घोर कल्यूग है और परिशर के अंदर पूर्ण तरह से सत्यूग विराजमान है सत्यूगी वातावरन है पूरा सत्यूगी वातावरन यह सभी अनुव कर रहे होंगे, इतना शांदार, इतना बड़ा अध्यात्म का दर्शन, मैं कल्पना ही नहीं कर सकता था, आप सभी को मुझे इतना शांदार कारेकरम, अध्यात्मिक क्षेत्र का, मैंने मेरी इतनी उमर में आज तक तो नहीं देखा है, और मुझे नहीं लगता कि सोपचा साल में निकट वविश में कोई कर पाएगा, इतना जवर्दत्त कारेकरम, करने वालों का बहुत बहुत अभिनंदन, बहुत बहुत अभिनंदन, मैंन्त स्वामिजे महराज और उनकी पूरी टीम है, डेडिकेशन के साथ काम कर रही है, उन को अभिनंदन करने के लिए धन्यवाद देने के लिए सब्द मेरे अपूरे पड़ेंगे, पर उनको हिर्दा से धन्यवाद देता हूं, आजनों दिवस, अध्यात्म अने आरोग्यनु छे, आज एक मेंडिकल साइंस पन केछे, के प्रात्ना करवाती, सेवा करवाती, शमा आपाथी, शरी ने रोग प्रतिगार शक्ति होदेश, आप पूरवार बदा थाही लोशे, एटले, ये मारगे आपे जवू, आपाथ करवादी पन शरी ने लापताईश, प्रमुक्साही माराज, अध्यात्म अने आरग्धिनी बाद करता हूं, केता है, कम खाना और गम खाना, स्वामी प्रमुक्साही गणिवार संत्वने बाद करता है, कम खाना और गम खाना, अध्यात्म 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 खाना, अध्य प्रमुक्साही महाराद निवाताई ए आखी जिंगी शने शने शन पड़े पर एमने सान बहु सहन करिज अर दरेकनु कोई साथे वारी अधी अधी वातो नहीं पन सीद्य सीद्य काम थी काम एधी वातो करीशे अले कम खाना गम खाना एमने तो अमल माद मुखिए अपन आई ते भरती तो आपन लाब थाशे वीजी एक वाद सामी बापा करता कथा अने सेवा करो अले तब्यत सारी रे कथा अधी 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 कि यह मंती सुख्या से तेने देथी भले दुख वाई तामा दोना है यह मन तंदृस्वाई मन तंदृस्वाई मन तंदृस्वाई ऐने स्वित्र में अधी पोच पड़ी छाले मन ने जो विवस्ति चंट्रोल मा यह जा साधना से अपिसाधना जा जा से में मन नहीं कंट्रोल मा करो तो भी बुदू आप मेरे पहीज़ रमक्स्वामी महराद जर्णावी महाद समीज़